आज मैं अपने प्रिये जनों को एक संदेश देना चाहता हूं हिम्मत बढ़ाएं, करोना भगाएं आज पूरी दुनिया में जितने भी लोग हैं सभी के सभी भैवीत हो गए हैं करोना से इसलिए इससे बचने का एकी रास्ता मैंने सोचा और होता भी नहीं है कि जो बेक्ति हिम्मत से इसका मुकाबला करेगा वह उस पर विजय प्राप्त करेगा कहावत है हारा वही जो ठीक से लड़ा नेगी हम लड़ने के लिए त्यार है आज पूरी दुनिया में इसके गुद्ध में लोग लड़ रहे हैं भारत में भी लड़ाई सुरू हो गई है और हमारे विहार परांद के सरकान ने भी पूरी तरह से हिम्मत से इस युद्ध के लिए अपनी भोशना कर दिये हम पूरी मंदारी से लड़े घर की सभाई रखे लोगों को भैवीत होने से बचाएं एक छोटी सी बात मैं काका चाता किसी गाओं में एक संत रहता था रात के 12 वजे उस संत ने देखा कि एक छाया गाओं के तरब जा रही है संत ने पूछा तुम कौँ हो छाया के तरब जावा जाएं मैं मौत हो गाओं इस गाओं से 100 लोगों को मारना है संत जुप हो गया च्छाया चली गई तीन देन के बाद च्छाया लोटी संत ने फिर पूछा ज़िए तुम कहा गए थे तो उसने कहा कि मुझे सव आदमी को मारना था संत ने जवाब दिया लेकिन यहां का दो सो लोग मार गए कहा कि मैं क्या करूँ मैं तो सो आदमी को मारने गया था एक सो आदमी डर से मर गए तो आज डर से मरने की जरूरत नहीं है बहादुरी से मुकाबला करने की जरूरत है आज मन तमान लोगों से इवेदन करना चाहता ह कि बाहर के लोगों के संपर्ग में हम लोग ना रहें बाहर के लोगों से दूर रहें और जहां कहीं भी बिदेशी लोग आते हो बिदेशी जो यह करोना पीडित लोग आते हो हम उसे दूरी बना कर रखे और अपने घर की सपाई महिलाओं के हिमत बढ़ाएं बच्चों को हि पॉस्टिक भोजन करें मांसाहार का निशेद करें ऐसी परिस्थिती जिस दिन हम लोग कर लेंगे हमारे समाज से करोना का भैल लुप्त हो जाएगा और मैं तमाल प्रभुद्ध लोगों से समाज के प्रभुद्ध लोगों से अनुरूद करता हूं कि सब लोग मिलकर अपने मुहले में अपने खों में सब लोग इस चीज़ का प्रचार करें प्रसार करें किया करोना कोई प्रमात्मा का दिया हुआ आफ़द नहीं है या प्रमात्मा का दिया हुआ कोई ऐसा उपद्रम नहीं है या मैं मेड है हमने बनाया है तो हमने बनाया है तो हम इनको नस्ट भी हम ही करेंगे यह गौड गिफ्टेट नहीं है इसलिए टंदले की कोई जड़त नहीं है केवल हिम्मत चाहिए हमारे पास ताकि हम इस बिमारी से मुकाबला कर सके हम अपने मित्रों से अंगरोद करते हैं कि अपने अगल मगल के लोगों में भी यह जो अफ़वाएं ठाई जाती है उसको रोकें बच्चों को हिम्मत बढ़ाएं उनके साथ खेले खुदे पौश्टिक भोजन करें सफाई पर भी से दयान दें घर बार चारों करब से सबके बिवस्ता करें और इस बिमारी को जितनी कि जल्दी होब सके खदेर के बार के का हुदे